आज हम बनाने वाले हैं बैकड़ चीज पाइनेपल स्पैगेटी जो आज की जनरेशन को बहुत पसंद आती है तो चल यह बनाना शुरू करते हैं यहां मैंने एक पैन गरम रखा है जिसमे मैंने एक टेबल स्पून गी डाला है आप चाहो तो बटर भी डाल सकते हो शुरू कि स्पैगेटी के लिए मैंने या पे दो बाौल नूडल्स बालके रखे है वो डाल रही हूं नूडल्स को हम दो मिनिट के लिए हाई प्लेम पर प नूडल्स को मैंने चार ग्लास पानी, एक चोथा ही चमन नमक और दो टेवल स्पून ओईल डालके 15 मिनिट उबलके उसे ठंडे पाने से दो लिया था अब मैं इसमें वाओल्स सौस डाल रही हूँ, वाओल्स सॉस की रैशिपी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वाओल्स सौस हम स्पूड लीए है तो हम वाओल बीएक बाओल ही लेंगे अब इसको अच्छे से हिलाएंगे ताकि हमारे नूडल्स सॉस में मिक्स हो जाए नूडल्स को हम हाई फ्लेम पे 5 मिनिट के लिए उबा लेंगे अब हम इसमें पाइनेपल डालेंगे फ्रैस पाइनेपल में खटा पन होता है इसलिए मैंने यहाँ पे घर पे ही प्रिजर्व किया हुआ पैनेपल डाला है पैनेपल मैंने एक बाव लिया है आप चाहो तो रैडी पैनेपल प्रिजर्व किया हुआ मिलता है वो भी ले सकते हूँ फ्लेम मैंने बंद कर दिया है अब हम पाइनेपल को अच्छे से मिक्स करके माइक्रोविम में बैक करने के लिए रखेंगे बैक करने से पहले हम इसमें चीज ग्रेट करके डालेंगे अगर आपके पास माइक्रोविम नहीं हो तो आप गैस OTG को प्रिहीट करके स्पैगेटी को 15 मिनिट के लिए बैक करने के लिए रख सकते है ग्रेटेड चीज स्पैगेटी को अब हम माइक्रोविम में रखेंगे माइक्रोविम को मैंने 180 डिग्री सेलसियस पे प्रिहीट कर लिया था अब हमें इसे कॉंबिनेशन के सेकंड मोड पे चार मिनिट के लिए होने देना है तो तयार है हमारी चीज पाइनेपल स्पैगेटी अगर आपको पाइनेपल प्रिजर्ब करने की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बक्स में बता सकते हो अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करे चानल को सब्स्राइब करे मेरी ऐसी और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नीचे दिये गए बैल आइकन को प्रेस करे